नमस्कार, रागगिरी वीकेंड इंटरव्यू सीरीज में आप सभी का स्वागत है। और कथक भारतीय शास्त्रीय जो नृत्य हैं जितने भी, उनमें एक बहुत ही मजबूत और सबसे पॉपुलर कह सकते हैं प्रकार है डांस का, शास्त्रीय नृत्य का। और आपने नोटिस किया होगा कि पिछले कुछ हफ्ते से हम लगातार आपकी मुलाकात करा रहे हैं कथक डांसर्स से, कथक नृत्यांगनाओं से। तो आज स्क्रीन के दूसरे हिस्से में हमारे साथ लंदन से जुड़ रही हैं Saberi जी। बहुत ही युवा आपको देख के लग रही होंगी, लेकिन जब मैं आपको ये बताऊंगा कि इनके जो परिवार में संगीत की परंपरा है वो उस परंपरा की ग्यारहवीं पीढ़ी की ये कलाकार हैं, तो संभवतः आपको समझ में आएगा कि इनकी जो इनके शरीर में जो खून बहता है ना, दरअसल उसमें भी संगीत है। तो Saberi, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्ते, thank you so much for inviting me. बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके। और uh, Shivendra ji, thank you so much कि आपने मेरे बारे में सोचा और बुलाया इधर। Very excited, thank you.
तो हम लोग तो आ, मतलब आपको जब देखते हैं स्टेज से अलग, मतलब मैंने आपके दिल्ली में प्रोग्राम्स भी देखे हैं और रागगिरी के सब्सक्राइबर्स को ये बताना जरूरी है कि मैंने परिचय में जरूर बताया कि Saberi लंदन में रहती हैं, लेकिन आप अक्सर इनके कार्यक्रम भारत में भी होते हैं और भारत के लगभग लगभग हर हिस्से में, हर प्रतिष्ठित समारोह में आप कार्यक्रम कर चुकी हैं। Saberi, आपको देख के लगता है कि जैसे कोई ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन की कोई बच्ची है, थोड़ा कथक सीख रही होगी और थोड़ा बहुत कथक करती होगी, लेकिन जब साथ में ये आता है कि ग्यारह पीढ़ी से परिवार में आ, संगीत है, तो थोड़ा सा ये जो आपकी परंपरा है ग्यारह पीढ़ी की, इसके बारे में बताइए, तो वहां से फिर आगे सवाल जवाब जवाब शुरू करेंगे, लेकिन वहीं से शुरू करते हैं, पहले वही बताइए।
जी बिल्कुल। जैसे आपने कहा मैं इलेवेंथ जनरेशन की हूँ, तो मैं सबसे यंग हूँ एक्चुअली। तो uh, मेरे जो बड़े दादाजी थे उनका नाम uh, Pandit Jailal Maharaj जी, और he was the doyen of the Jaipur gharana. तो उनके हाथ से आप बोल सकते हैं कि Jaipur gharana का जो नाम आज है उनके वजह से ही है, और जो जो हमारे पास आज है वो उनके वजह से ही है, उनके बदौलत ही है। और वो सिर्फ एक कथक डांसर नहीं थे या कथक गुरु नहीं थे, वो तबला भी बजाते थे, वो फ्लूट भी बजाते थे, वो हारमोनियम भी बजा, बजाते थे, वो पखावज भी बजाते थे, वो भजन्स भी लिखते थे। तो उनका एक डायरी है मेरे पास, उस पे सब, उसमें सब Jaipur gharana के जो बहुत ट्रेडिशनल खानदानी जो कॉम्पोजिशंस होते हैं वो सब लिखे हुए हैं। तो कथक डांसर्स एक्चुअली तब, तब के कथक डांसर्स ऐसे ही होते थे, वो सिर्फ कथक नहीं जानते थे। तो हमारा जो परंपरा है हमें यही सिखाता है कि कथक डांसर्स सिर्फ कथक नहीं करते हैं, उनके पास गाने का भी नॉलेज होता है, उनके पास तबला का तो होता ही है, तबला तो बहुत ही नेसेसरी, ताल का, लय का नॉलेज, होता ही है। और मोस्ट कथक डांसर्स, तब के कथक डांसर्स जानते भी थे कि कैसे बजाते हैं, जो बेसिक तबले के बोल होते हैं। तो बड़े दादाजी को तो मुझे तो वो सौभाग्य हुआ नहीं कि मैं उन, उनका वो कलाकार उनको देखूं, लेकिन उसके बाद दादाजी पंडित रामगोपाल मिश्रा जी, नृत्याचार्य पंडित रामगोपाल मिश्रा जी, वो भी सेम थे। उन, वो तो बहुत बड़े कथक गुरु थे ही, लेकिन in his time actually he was one of the best tabla accompanist with Kathak. तो मैंने सुना है ये मेरे पिताजी से, पंडित राजकुमार जी से, कि दादाजी का तबला अल्लाह रखा जी ने जाकिर जी को बोला था कि आप जाके इनका तबला देखिए, इनका अकम्पनीमेंट देखिए कि डांस के साथ कैसे अकम्पनीमेंट होता है। तो मैं बहुत लकी हूँ क्योंकि मैं इस ही एनवायरनमेंट में बड़ी हुई हूँ। और फिर आती है मेरी मेरी दादी और मेरी गुरु माँ, तो उन्होंने एक्चुअली डांस सीखा था मेरे बड़े बड़े दादाजी से, पंडित जयलाल जी से, और फिर उन्होंने मेरे दादाजी से शादी किया। तो ये जो तीन लोग हैं ना, ये है पिलर्स, हमारे फैमिली के जो पिलर्स हैं, और इनके वजह से ही आज बाबा को जो तालीम मिला है मेरे पिताजी को, और फिर मुझे पिताजी से तालीम मिला, उनका तालीम मिला, थम्मा से तालीम मिला, और इन लोगों का सबका जो तालीम एक मिलके जो आया है कि ट्रेडिशनल प्लस उससे क्या क्या आपके दिमाग से निकल सकता है इस घराने को आगे बढ़ाने के लिए। तो मैं क्या बोलूं, मैं लकी हूँ कि you know I was I was born in this family, it's all about luck. तो अभी क्या होता है कि आप जब ऐसे परिवार में आप जब जन्म लेते हैं तो हमेशा आपके हर तरफ गाना और नाच और बोल और सुर ही होता है। तो एक्चुअली सबकॉन्शियसली मेरे में वो आ गया था बहुत अर्ली। और मेरी माँ भी, she is a Hindustani vocalist, Shrimati Chandrima Mishra ji, तो उसके वजह से सुर और ताल और घुंघरू की आवाज हमेशा मेरे आसपास ही होती थी। तो ये एक्चुअली बहुत सबकॉन्शियसली हो गया। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब बड़ी हुई, around ten eleven years old, then मुझे समझ में आया कि नहीं, ये मैं बहुत सीरियसली करना चाहती हूँ। उसके पहले क्या था, it was just part of my body. तो परंपरा तो मैं क्या बोलूँ, मैं लकी हूँ कि ये है मेरे पास, लेकिन इसको आगे लेके जाना भी बहुत मुश्किल काम है। और यंग होने का एक एडवांटेज ये है कि आप, मैं बहुत ही यंग एज में मुझे ये सब स्टोरीज मुझे सुनने को मिली और ये सब कॉम्पोजिशंस मुझे सीखने को मिले, और इतने सारे रिच जो परंपराएं हैं उसके अंदर मुझे रहने का मौका मिला है। तो very lucky in that sense.
मैंने पढ़ा कि आप ढाई तीन साल की थी जब से ये म्यूजिक का कीड़ा लग गया था, तो तब तो ढाई तीन साल की थी। अब अगर आज मैं आपसे पूछूं कि क्या कोई, जब आप ऐसे परिवार में आते हैं जहां ग्यारह पीढ़ियों से कला है, संगीत है, नृत्य है, तो एक जब आप बड़े हो रहे होते हो, एक एक प्रोसेस दस बारह पंद्रह अट्ठारह साल की उम्र का होता है, तो कभी ऐसा लगता है क्या कि ये मजबूरी है कि यही करना है, या लगता है कि नहीं नहीं प्राउडली लगता है कि नहीं नहीं मुझे यही करना है? ये जो दोनों चीजों का फर्क है, मतलब एक तो ये करना ही पड़ेगा, ठीक है, जैसे पढ़ने में होता है ना कि पढ़ना ही पड़ेगा, तो आपका थॉट प्रोसेस क्या रहा?
हम्म। हाँ। हाँ। <laughs> uh, मैं जब चार साल की थी, मैं आपको बताती हूँ, मैंने अपना पहला स्टेज परफॉर्मेंस किया था। मुझे जो याद है, अगर मैं सही हूँ तो I did a very short solo performance in Kolkata. और the only thing I remember about that is कि लोग ना सामने बैठ के, मैं बहुत छोटी थी तो ज्यादा कुछ तो याद नहीं है, लेकिन इतना ही याद है कि लोग ऐसे सामने बैठ के देख के ना मुझे हंस रहे थे। और मैंने घर जाके शायद मैंने माँ को बोला था कि लोग हंस क्यों रहे हैं मेरे ऊपर, सीरियसली क्यों नहीं ले रहे हैं मैं जो कर रही हूँ, उसको सीरियसली लेना चाहिए। लोग तो बड़े बड़े आर्टिस्ट के ऊपर नहीं हंसते, मेरे ऊपर क्यों हंस रहे? तब मुझे पता नहीं था कि मैं शायद मैं बच्ची थी तो क्यूट लग रहा था तो लोग देख के हंस रहे थे। मुझे लग रहा था क्यों, मैं तो बहुत सीरियस काम कर रही हूँ इधर। So since that age, I have always taken this very seriously, that this is a very serious art form.
हम्म।
मुझे कभी ऐसा लगा नहीं कि माँ बाबा मुझे बोल रहे हैं कि यही तुमको करना है, ऐसा मैं नहीं बोलूंगी।
हम्म।
लेकिन ये हाँ, ये था जैसे मैंने बोला कि हमेशा आसपास वही रहता था और कुछ था ही नहीं। तो एक बच्चे का क्या होता है, when you are subconsciously taking in so much, आपके वो खून में वो आ जाता है, वो खून में तो है ही, और फिर अंदर जो वाइब्रेशन होता है ना वो उसका ही होता है हमेशा। आप सुबह उठ के सुन रहे कि आपकी दादी सिखा रही है किसी को, आप सुबह उठ के ही सुन रहे कि माँ गा रही है। फिर मैं, when I was born, my mother used to keep me on her lap. एक लैप में मैं होती थी, एक में तानपुरा, तानपुरा बजा बजा के मैं इधर सो रही हूँ, वो मुझे थपकी दे दे के सुला रही है और गा रही है।
हम्म।
तो उसमें क्या होता था, माँ का जो वाइब्रेशन होता था ना, गाने का जो वाइब्रेशन मेरे बॉडी में आता था, तानपुरा का भी वाइब्रेशन मेरे बॉडी में आता था। तो ये एक्चुअली मैं नहीं बोलूंगी it was a तुमको करना ही है, बट सबकॉन्शियसली मुझे और कुछ था ही नहीं मेरे आसपास, वही तो था। तो लेकिन बाद में I think when I was 11, which is in the UK, that's when you go to class 7. Class 7 में आप जाते हो, सेकेंडरी स्कूल होता है। तो I remember बाबा ने मुझे बोला था कि तुमको अगर ये नहीं करना है तो it's absolutely fine, ये तुम्हारा चॉइस है, हम तुमको चॉइस दे रहे हैं। पता है ज्यादा आसपास तुम्हारा ज्यादा चॉइस नहीं था, क्योंकि इधर सिर्फ गाना बजाना और नाच ही था मेरे आसपास। लेकिन उन्होंने मुझे बोला था, माँ ने भी बोला था कि you decide what you want to do, ये कुछ, आ, कुछ फोर्स, ये हम बिल्कुल फोर्स नहीं कर रहे तुमको। लेकिन by when I was 4 और 5 मैंने डिसाइड ऑलरेडी कर लिया था मुझे कथक ही करना है, ऑलरेडी एट that as.
Obviously बाद में जाके वो डेवलप हुआ कि कैसे करना है, क्यों करना है, लेकिन at the age of four five दो रीजंस थे। वन कि it was it was a fascinating world to me कि आप जा रहे हो स्टेज पे, आप ये परफॉर्म कर रहे हो और लोग इतना ताली दे रहे हैं, इतना खुश हो रहे हैं। तब जब बच्ची थी तो वही लगता था। फिर बाद में थोड़ा जाके मुझे लगा कि नहीं, it's such a rich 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 art form, और ऐसा एक आर्ट फॉर्म है जो जो ज्यादा लोग एक्चुअली आजकल नहीं सीख रहे हैं। ये भी मेरे मन में था कि मैं एक्चुअली बहुत लकी हूँ, मेरे जैसे बहुत सारे लोग नहीं हैं जिनको ऐसा फैमिली मिलता है। तो वो था, it was a mixture of subconscious overload of this plus एक अंदर का भी वो था कि नहीं मुझे यही करना है।
hmm. अच्छा, मुझे आप जब बाबा और माँ कह रही हैं तो मुझे लगता है कि Raaggiri के सब्सक्राइबर्स को मैं बता दूं कि Pandit Rajkumar Misra जो इस देश के जाने माने तबला वादकों में से हैं, वो भी लंदन में हैं और भारतीय विद्या भवन से जुड़े हुए हैं, और Saberi की माँ यानी चंद्रिमा जी वो शास्त्रीय गायिका हैं। लेकिन आपसे मैं ये समझना चाहता हूं कि अगर मैं गलत नहीं हूं तो माताजी और पिताजी के घराने अलग-अलग हैं, तो उसका भी संभवतः आपको कुछ फायदा हुआ होगा कि दो-दो घराने की चीजें एक साथ घर में बैठे-बैठे मिल गई।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि मेरी माँ actually she learned vocal from Ustad Munawar Ali Khan Sahab, was the son of Ustad Bade Ghulam Ali Khan Sahab.
हम्म।
तो उनका जो patiala gharana में उनका तालीम हुआ, तो वो then she went to Shrimati Sanjukta Ghosh, mother of Bikram Ghosh and wife of Shankar Ghosh ji, Pandit Shankar Ghosh ji.
hmm. hmm.
So you know this is, I was brought up in an environment जहाँ जहाँ इस एक तरफ था मेरा जो पारंपरिक जो फैमिली का घराना था, Jaipur Gharana, जो मेरे फैमिली का घराना जिसकी मैं ग्यारहवीं पीढ़ी हूँ, और इस तरफ मेरी माँ, उन्होंने वहाँ तालीम लिया patiala gharana में। तो दोनों का जो मिश्रण था ना वो बहुत, it was very unique actually, very very unique and very very advantageous for me, because बहुत बाद में मुझे समझ में आया, I think when I was around 15 16 years old तब होगा कि गाना और डांस का बहुत पास का रिलेशन है। तबला का तो है ही, लेकिन गाने का भी है, because uh, नाच में भाव है,
हम्म।
तो इसमें भाव को अच्छी तरीके से एक्सप्रेस करने के लिए गाना अगर आता है तो एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है।
बिल्कुल।
तो इसलिए मुझे दोनों का जो साइड मिला है, again what can I say, I have been very lucky, it's not nothing is my credit because I have just been born in the family. तो it's been a massive massive boon you can say. Yeah
अच्छा Saberi, अब इंटरव्यू के दूसरे हिस्से में जाएं उससे पहले चूंकि हम लोग तकनीक के जमाने में जूम से जुड़े हुए हैं, इसलिए मैं आपसे यहाँ तो नहीं कह सकता कि कुछ आप हमें डांस करके दिखाइए, लेकिन कोई अपने पुराने कार्यक्रम की हमें झलक दिखाइए और जरूर बताइए भी कि वो कार्यक्रम क्या था, कहाँ पर था, और जो क्लिप आप हमें दिखाने जा रही हैं दरअसल उस क्लिप में आपने आपका नृत्य जो है वो क्या कहता है।
जी, आ, मेरा एक बहुत ही यादगार कॉन्सर्ट था, वो था इन संगीत रिसर्च एकेडमी कोलकाता।
हम्म।
अब वहाँ पे ज़्यादातर डांस होता नहीं है, लेकिन आ, मेरा हुआ था और उधर एक बहुत क्या बोलते हैं घरेलू टाइप ऑफ बैठक था। It was a बैठक, it was in a room, big room, और ऐसे बहुत सारे आर्टिस्ट, मतलब जो जो आर्टिस्ट आप सोच सकते हैं कोलकाता में कितने सारे कलाकार हैं, बड़े बड़े कलाकार सब आए थे।
हम्म, हम्म, hmm.
And for me that was actually one of my first big concerts, you know. Um, कितनी साल की होगी, fifteen sixteen I think I was. And तब बाबा मेरे साथ थे तबले पे, Pandit Rajkumar ji was on tabla with me. And उसके पहले बाबा ने मुझे बोला था that you know this is a important concert for you, this is important, यहाँ पे सब लोग आएंगे। और मैंने सोचा सब लोग मतलब कौन लोग आएंगे, normal at that age you don't think much, you just want to go and perform, उतना समझ नहीं होता है। तो मैं उसका ही एक क्लिप शेयर करना चाहूंगी क्योंकि वो बहुत ही मेमोरेबल कॉन्सर्ट था। First of all because that was my door opening into not just the dance fraternity but also the music fraternity. वहाँ बहुत सारे म्यूजिशियंस थे और डांसर्स भी थे। अनफॉर्चुनेटली क्या है ना, मैं आपको एक बात बताना चाहूंगी कि डांस में, कथक में स्पेशली ऑडियंस ज्यादातर डांसर्स ही होते हैं, डांसर्स ही डांसर्स को देखने जाते हैं, म्यूजिशियंस उतना डांसर्स को नहीं देखने जाते और और डांसर्स भी ज्यादा म्यूजिशियंस को देखने नहीं जाते। Unfortunately that segregation is there, which is a whole different topic, वो कभी कभी और बात करेंगे। लेकिन इधर क्या था, I was lucky because I was getting dancers who came to watch me and I also got very very renowned musicians who came to watch me. तो it was a chance for me to show my musicality as a dancer.
हम्म।
तो उधर मुझे चांस मिला कि अपना डांस दिखाओ, लेकिन अपना जो कमांड है, लय पे जो कमांड है और ये सब वो भी आप दिखा सकते हैं। तो that was a very very memorable concert for me and I think from there I started to see that हाँ इसमें मेरा कुछ फ्यूचर हो सकता है। So that was a very special concert.
चलिए वो क्लिप देख लेते हैं।
ता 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 तिन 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 ता के चक्र ता के चक्र दे ता ते दे ता ते थन तक थन तक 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 थे दे दिग तक ता थे ता थे ता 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 थन के तक ते दिग नग जग दिग ते दिग ता ता थे ते थे दिग ते दिग ता ता थे ते थे दिग ते दिग ता ता थे ते थे। একটা লড়ি করছি। এই লড়িটা আমি আমার পিসিকে দেখে দেখে খুব ভালো লাগতো দেখতে লড়িটা, তাই জন্যে আজকে চেষ্টা করছি, পারি না পিসির মতন পারবো কিনা, চেষ্টা করছি তোমার আশীর্বাদ নিয়ে।
तो आपने Saberi का नृत्य देखा और उन्होंने खुद ही कहा कि वो तब 15-16 साल की थी, तो मेरे दिमाग में ये एक शरारत भरा सवाल आ गया।
जी।
Saberi, ये बताइए कि आप 15-16 साल की उम्र में जब आपका मन अगर कभी करता हो कि मुझे जरा पॉप सुन लूं, जरा कुछ बॉलीवुड सुन लूं, जरा थोड़ा बप्पी लहरी वहरी भी सुन लूं और थोड़ा सा कुछ जैज, दुनिया भर की जो बाकी संगीत है वो सुन लूं, तो इसकी आजादी थी या डांट वाट पड़ती थी कि सुनो जिस परिवार से आती हो वहां सिर्फ कथक सुनो, राग सुन लो अच्छे अच्छे, और ये जो ज्यादा तुम ये सुन रही हो पाश्चात्य चीजें ये सब बेकार है, इसको भूल जाओ। दोनों में से सच क्या है?
आ, मुझे तो याद नहीं है ऐसा कुछ कि माँ या बाबा ने या थाम्मा ने, मतलब मेरी गुरु माँ ने मुझे बैठ के कभी भी बोला होगा कि ये मत सुनो वो मत सुनो। लेकिन इसका एक रीजन भी हो सकता है कि एक्चुअली मैं जब छोटी थी तब उतना ये सब मैं खुद से ही नहीं सुनती थी। I will be completely honest, मैं उतना सुनती नहीं थी।
hmm.
इवन दो मैंने मेरी पूरी स्कूलिंग मैंने यहाँ पे किया है, लंदन में किया है। लेकिन एक क्या था, मैं आपको मेरा शेड्यूल बता देती हूँ when I was young. तो पहले हम जब इधर आए when I was six, five and half, six years old, तब हम रहते थे नॉर्थ लंदन में, और भवन होता है अभी वेस्ट लंदन में भवन है, ठीक है। तो वो ट्यूब में आने के लिए, मतलब मेट्रो में आने के लिए वो लगता है fifty to fifty five minutes by tube. तो मेरी माँ क्या करती थी, मुझे स्कूल में छोड़ती थी, फिर she would go by tube to Bhavan fifty minutes, she would do her classes, फिर से वो ट्यूब लेके जाती थी साढ़े तीन बजे मुझे लेके, फिर से ट्यूब पे बैठती थी, फिर से पूरा फिफ्टी मिनट्स जाके भवन जाती थी। फिर वहां मैं जाके बाबा मुझे रियाज करवाते थे। हर रोज का ये था, हर रोज का, till the till the age of I would say thirteen, thirteen fourteen, this was the routine. मैं वहां रियाज करती थी और फिर मैं इधर माँ या बाबा के क्लास में बैठती थी। Then go home, homework करो, फिर सुबह उठो school, and the same routine. मेरे पास तब समय ही नहीं था कि मैं सोचूं सोचूं कि मेरे दोस्त क्या क्या कर रहे हैं। मैं सच बात बोलूंगी, बुरा भी लगता था समटाइम्स कि अरे यार लोग मतलब स्कूल के बाद लोग जा रहे हैं कॉफी शॉप में बैठ रहे हैं, खेलने के लिए जा रहे हैं, लेकिन मेरे पास वो टाइम ही नहीं था। माँ मुझे लेने के लिए आती थी, बस ट्रेन पे बैठो, भवन जाओ, ट्रेन पे जाते जाते खा लो, ताकि वहां जाके खा के ही ना डांस करना पड़े, जाओ उधर। फिर बाबा would sit with me before his class, he would give me one hour time, one one and half hours time मुझे रियाज करवाते थे। फिर मैं उन दोनों के क्लास में बैठती थी। तो तब मेरे दिमाग में सिर्फ यही चलता था कि मुझे डांसर बनना है। हाँ, मैं सुनती थी, लेकिन कभी माँ बाबा ने मुझे नहीं बोला कि इतना मत सुनो, क्योंकि एक्चुअली मैं, मैं उतना सुनती ही नहीं थी, बहुत कम सुनती थी। जो भी सुनती थी it was thanks to my school, because school में जाती थी तो दोस्त लोगों से मिलती थी। आ, लेकिन हाँ, मैं एक बात यहाँ पे कहना चाहूंगी, वो ये है कि आपको पता होना चाहिए कि आप अपने म्यूजिकल जर्नी में कहाँ हैं, क्योंकि अगर आपको ये पता होगा तो फिर आपको पता होगा कि कितना दूसरो, दूसरा चीज सुनने में आपको कितना डिस्ट्रैक्शन हो सकता है।
हम्म।
That understanding you have to build, and of course the people around you will build. Um, तो मुझे ऐसा लगता है मेरे माँ बाबा ने कभी ऐसा नहीं बोला, लेकिन हाँ, उन्होंने हमेशा, वो हमेशा बोलते थे कि इससे जुड़े रहो हमेशा।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि ये सुन रहे हो तो ये नहीं कर रहे हो, ये नहीं होना चाहिए। लेकिन आप Indian Classical Music कर रहे हो तो इसका मतलब ये भी नहीं है कि पूरा, पूरे दुनिया से मतलब आप, आप अपने आप को आइसोलेट कर दो, वो भी नहीं होना चाहिए। क्योंकि at the end of the day we are living in a time of digital space, सब कुछ ऑनलाइन होता है। आप ऑनलाइन जाओगे तो आपको पॉप सुनने को मिलेगा, बॉलीवुड सुनने को मिलेगा। अगर आप नहीं सुनोगे तो you will be stuck in one place. तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं था, but I knew where to stop is all I can say.
Saberi के साथ इस बातचीत में अभी वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। कल रात एक बार फिर जुड़िएगा हमारे साथ ठीक 10 बजे, इस बातचीत को आगे बढ़ाएंगे और Saberi के भीतर जो कलाकार है उसके एक और पक्ष को आपसे रूबरू कराएंगे, उनके गायन का पक्ष, कल रात ठीक 10 बजे।